इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Article 326 के बारे में। ये आर्टिकल बताता है कि House of People मतलब कि Lok Sabha और स्टेट का जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज है मतलब कि विधानसभा, तो इनका जो इलेक्शन होगा वो Adult Suffrage कर बेसिस पर होगा। ठीक है, थोड़ा सा इसमें डीप जाते हैं तो इस आर्टिकल के अनुसार ये बताया जा रहा है कि Lok Sabha और जो भी राज्य है उसका विधानसभा का जो भी इलेक्शन होगा वो Adult Suffrage पे बेसिस पे होगा। मतलब कि भारत का जो भी नागरिक है जो 18 साल से ज़्यादा का उम्र रखता हो वो वोट डालने का अधिकार रखता है। ठीक है, अब कौन सा ईयर से वो 18 साल का एज रख रहा हो ज़्यादा, तो इसके लिए जो है वो राज्य या फिर जो आपका पार्लियामेंट है वो समय समय पर बता सकती है। फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि लेजिस्लेचर कोई भी स्टेट का बोला कि 2020 से अगर कोई व्यक्ति 18 इयर्स का है तो ही वो वोट कर सकता है। ठीक है, तो ऐसा हो सकता है, कोई भी राज्य ऐसा कर सकती है। ठीक है, तो ये जो हाथ, ये जो है वो किसी भी राज्य के लेजिस्लेचर के हाथ में है कि वो कानून के तहत ये बताए कि कौन से ईयर से 18 साल को मान्यता मिलेगा। ठीक है, और ऐसा व्यक्ति जो 18 साल से ऊपर का एज का है वो तो वोट कर ही सकता है, लेकिन जो संविधान है उसके कोई भी प्रोविज़न के अगेंस्ट वो व्यक्ति हो तो वो वोट नहीं कर सकता है। मतलब कि कोई भी व्यक्ति अगर जिसका भारत का नागरिक नहीं हो तो हो सकता है कि वो वोट नहीं कर सकता है। ठीक है, या फिर जिसका दिमागी हालत सही नहीं हो, कोई भी कोर्ट के द्वारा वो जस्टिफाइड है कि वो पागल हो गया है, तो उसको हो सकता है कि वोट करने का मौका नहीं मिले। कोई क्राइम कर रहा हो या फिर कोई इलीगल प्रैक्टिस में हो, तो ऐसे लोगों को हो सकता है कि वोटर नहीं मिल नहीं बनाया जा सकता है। और बाकी सारे जितने आदमी हैं, जैसे हम और आप हुए, जिसको दिमाग उमाग सब सही है, भारत का नागरिक है, जो कि कोई क्राइम वगैरह में नहीं घुसा हुआ है अभी फ़िलहाल के लिए, या फिर जो है कोर्ट के द्वारा वो मान्यता उसको नहीं मिला कि हाँ वो अपराधी है, तो ऐसे लोगों को वोट करने का मौका मिल सकता है। और ऐसा मैक्सिमम लोग भारत में रहते हैं तो ऐसे लोगों को वोट करने का अधिकार मिलेगा। ठीक है, तो ये था Article 326 और ये बताया कि कौन से लोगों को, भारत के किस नागरिक को वोट करने का अधिकार है, कहाँ पर, Lok Sabha में और राज्य का विधानसभा में। ठीक है, सो इस वीडियो में बस इतना ही। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो उसको लाइक करो, शेयर करो, कुछ भी पूछना है बताना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.